देश में क्रिकेट प्रमुख खेल होने के बावजूद देश में सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट कोई क्रिकेटर नहीं है। वह एक प्रतिभाशाली खिलाड़ी हैं, जिन्होंने ओलंपिक सहित अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भारत के लिए कई पदक जीते हैं। फोर्ब्स के अनुसार भारत की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट की कुल संपत्ति 7.1 मिलियन लगभग उनतीस करोड़ रुपए है। भारत में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट सिंधु हैं। हैदराबाद में जन्मी सिंधु ने आठ साल की उम्र में बैडमिंटन खेलना शुरू किया और 22 साल की उम्र में उन्होंने रियो ओलंपिक 2016 में सिल्वर और टोक्यो ओलंपिक 2020 में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। खेल में उनके योगदान के लिए सिंधु को कई बड़े सम्मान मिले हैं, जिनमें 2016 में पद्मश्री पुरस्कार, चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान और 2020 में पद्म भूषण, देश का तीसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार शामिल है। एक दशक से ज्यादा लंबे अपने शानदार अंतर्राष्ट्रीय करियर के दौरान उन्हें अन्य खेल पुरस्कारों के अलावा अर्जुन पुरस्कार और राजीव गांधी खेल रत्न से भी सम्मानित किया गया। पीवी सिंधु ने 2018, 2019, 2021, 2022 और 2023 में फोर्ब्स की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीटों की सूची में जगह बनाई है। वह वर्तमान में फोर्ब्स की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीटों की सूची में सोलहवें स्थान पर हैं। इन दिनों PV सिंधु पेरिस ओलंपिक्स 2024 में खेल रही हैं। पेरिस ओलंपिक्स 2024 में उनसे एक मेडल की और उम्मीद थी, लेकिन दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु चीनी शटलर ही बिंग जियाओ से राउंड ऑफ 16 में हार के बाद पेरिस खेलों से बाहर हो गई हैं।